एक फंदा उतारा, एक फंदा उल्टा। जो खींच रहा है इससे नहीं बनाना है, जो आपका चल रहा है, जो नहीं खींच रहा है इससे बनाना है, ठीक है। एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ ला दिया। फिर से आपने इसको धागा को खींचना है, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, ये बीच वाला फंदा ध्यान दीजिए, एक फंदा उल्टा, जैसे आपने उल्टा बनाया उसके बाद इस तरह से डबल करके अपनी तरफ लाना है। फिर इस वाले से सात वाले फंदे को बिना बुने उतारना है। फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ कर दिया, फिर से धागा को इस तरह से बाहर की तरफ खींचना है। फिर से धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, जैसे उल्टा बना दिया, धागा को डबल करके ला दिया। डबल करने के बाद सात वाला फंदा को बिना बुने उतारना है। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, अपनी तरफ ला दिया। फिर से आपने इसको धागा को खींचना है इस तरह से, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर से ला दिया अपनी तरफ डबल करके। जो सीधा फंदा आएगा साथ में, ठीक है, इसको बिना बुने उतारना है। यानी कि जो हमने पहले बनाया हुआ है, ये देखिए जो पहले बनाया हुआ है ये लास्ट फंदा है आपका, इसको बिना बुने उतारना है। फिर ये देखिए उल्टा फंदा इजीली पता चल रहा है, इसको उल्टा बनाना है, धागा पीछे। जो तीन फंदों के साथ पहले बनाया था उसका फिर पहला फंदा आपने सीधा बनाना है इस तरह से। फिर धागा अपनी तरफ, फिर धागा को खींचना है यहाँ पर, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। तो ये हो गई हमारी फिर से पहली सिलाई, यानी कि तीसरी सिलाई कंप्लीट। हमारा डिज़ाइन चेंज हो रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जैसे तीन फंदे हैं, आप जैसे यहाँ से मान लेते हैं, यहाँ से कंफ्यूज हो रहे हो किसको उल्टा बनाना है किसको सीधा बनाना है, तो आपने ये देख के चलना है। जैसे ये तीन फंदे हैं, इसमें से बीच वाला फंदा सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, बस इस बीच वाले जो तीन फंदे हैं उसको लेकर चलना है। तो वैसे तो इजीली पता चल जाएगा, ये देखिए सीधा फंदा नज़र आ रहा है, उल्टा फंदा भी नज़र आ रहा है। तो जैसे आप यहाँ कंफ्यूज हो रहे हो तो ये तीन फंदों को देखिए, बीच वाला फंदा सीधा, ये ध्यान देना है उल्टे तरफ से, सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा, ठीक है, ऐसे लेकर चले आप। फिर से दूसरी सिलाई है, सॉरी चौथी सिलाई भी बोलेंगे, लेकिन चार सिलाई ही में ही हमारा डिज़ाइन कंप्लीट होगा। तो चौथी सिलाई उल्टी तरफ से, ये देखिए पूरे फंदे सेम वही दूसरी सिलाई की तरह, एक फंदा उल्टा तो एक फंदा सीधा। ये देखिए ये बीच वाला फंदा आपका सीधा आना चाहिए इस तरह से।
ये देखिए जैसे तीन फंदे हैं यहाँ पर, एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा, ठीक है। इनको ध्यान में लेकर आपने चलना है इस तरह से। तो चार सिलाई में डिज़ाइन कंप्लीट होता है, लेकिन दो दो सिलाई का डिज़ाइन है तो दो सिलाई बाद आपको जगह चेंज करना होता है, ठीक है। सेम जैसे पहले बनाया था वहीं पर हमारा डिज़ाइन नहीं बनेगा, तो दो सिलाई के बाद आपको जगह चेंज करना होता है, इसका ध्यान देना है। और एक बार रिपीट कराऊंगी, ध्यान से देखना। दूसरी सिलाई में आपका हर बार एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा ही बनेगा। तो ये हो गई हमारी चौथी सिलाई कंप्लीट। तो ये देखिए हमारा बॉर्डर, बॉर्डर का लुक कुछ इस तरह से आएगा। ये देखिए, ये देखिए पहले यहाँ बना था फिर इधर बना है, पहले यहाँ बना था फिर इधर बना है। अब फिर से हमने जैसे पहले बनाया था शुरू में सेम वैसे ही वहीं पर बनेगा फिर से, ठीक है। डिज़ाइन की पहली सिलाई फिर से मैं आपको रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से देखना है। पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अब यहाँ पर जैसे एक फंदा उल्टा बनाया, धागा को बाहर ले जाएंगे, डबल करके अंदर लाएंगे। जैसे ही डबल करके अंदर लाया, ये देखिए अब तो इजीली पता चल रहा है, ये सात वाला फंदा उतारना है। जैसे ये सात वाला फंदा उतार दिया, यानी कि सीधा वाला फंदा, डबल करने के बाद ये सीधा वाला फंदा उतारना है। फिर ये देखिए ये उल्टा फंदा इजीली पता चल रहा है, इसको उल्टा बनाना है, धागा पीछे, और ये जो तीन, जो धागा के अंदर हमने तीन फंदे बनाए थे उसमें से पहला फंदा आपका सीधा बनेगा। इस तरह से सीधा बना दिया, धागा अपनी तरफ। अब इसको आपने खींचना है धागा को इस तरह से, ठीक है। फिर से धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। जैसे ही एक फंदा उल्टा बना दिया, धागा को बाहर ले जाना है, डबल करके अंदर लाना है। फिर जैसे ही डबल किया तो सात वाला फंदा, ये सीधा वाला फंदा बिना बुने उतारना है। फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। ये देखिए ये जो तीन, ये धागा के अंदर तीन फंदे पता चल रहे हैं, उसमें से आपका ये पहला फंदा सीधा बनना चाहिए इस तरह से। धागा अपनी तरफ करके फिर से तीन फंदों को हम इस तरह से करेंगे, ठीक है। ज़्यादा टाइट भी ना रखें, ज़्यादा ढीला भी ना रखें। एक फंदा उल्टा, फिर से जैसे ही हमने डबल करके धागा अंदर लाया, सात वाले फंदे को बिना बुने उतारा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा।
धागा को इस तरह से सिलाई में घुमाकर अंदर की तरफ लाया, फिर इस तरह से बाहर की तरफ खींचना है। फिर से धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। ये देखिए एक ये यहाँ से आएगा फंदा, एक उल्टा और एक ये फंदा यहाँ से आएगा। अब इन तीन पर बनेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर घुमाकर अंदर की तरफ ला दिया हमने धागा को, फिर एक फंदा उल सॉरी सात वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, फिर खींचेंगे धागा को इस तरह से। फिर से एक फंदा उल्टा, धागा को डबल किया, सात वाला फंदा बिना बुने उतारा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर अपनी तरफ लाकर धागा को खींच दिया, फिर से धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर हमने डबल किया धागा को, सात वाला फंदा बिना बुने उतारा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ ला दिया, फिर इस तरह से खींच दिया, फिर लास्ट में एस स्टिच सीधा। फिर से ये पहली सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से फिर भी मैं आपको रिपीट करा रही हूँ, आप ये ध्यान दें, ये जो बीच के तीन फंदे हैं इसमें से ये जो आपका बीच वाला फंदा सीधा आना चाहिए, सीधा उल्टा सीधा ऐसे लेकर चले, ठीक है। ये देखिए पहला फंदा उतारा, उसके बाद उल्टा, बीच वाला फंदा सीधा, ठीक है। ये देखिए इस तरह से बीच वाला फंदा आपका सीधा बनना चाहिए, इसको आपने ध्यान में रखकर चलना है। बाकी आपका दूसरी सिलाई में हर बार एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा ही बनेगा। ये देखिए बीच वाला फंदा सीधा इस तरह से। फिर से दूसरी सिलाई कंप्लीट करेंगे, एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा बनाते हुए। तो ये हो गई फिर से दूसरी सिलाई कंप्लीट। तीसरी सिलाई सीधी साइड से, अब फिर से ध्यान दीजिए, रिपीट कराऊंगी, ध्यान से देखिए, ठीक है। फिर से डिज़ाइन की हमारी तीसरी सिलाई सीधी साइड से, डिज़ाइन हमारा सेम वही है लेकिन हमारा जगह चेंज हो रहा है। ये देखिए इस तरह से हमारा बॉर्डर बनकर आ रहा है। अब ये देखिए पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, चार फंदे हमने बनाए, ठीक है। अब जैसे उल्टा फंदा बनाए, ये देखिए जैसे तीन, एक दो तीन, यहाँ ये कवर हो गए तीन फंदे, ये जो धागा के अंदर ये तीन फंदे हैं, बीच का एक ये फंदा है, तो एक फंदा हमारा यहाँ से आएगा, ये देखिए। तो जैसे हमने यहाँ उल्टा फंदा बना दिया, सीधा डबल करेंगे धागा को। डबल करने के बाद आपको पता है सात वाला फंदा बिना बुने उतारना है, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके धागा को खींचना है, ठीक है। फिर से धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, जैसे ही उल्टा बना दिया, डबल कर दिया, सात वाला फंदा बिना बुने उतारा, ये देखिए एक फंदा उल्टा और ये तीन में से ये पहला फंदा सीधा, इस तरह से आपने लेकर चलना है। उल्टा, फिर धागा पीछे, ये देखिए ये जो धागे के अंदर है पहला फंदा, ये सीधा फंदा, ये सीधा आना चाहिए, इसको ध्यान देना है, ठीक है। सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, फिर धागा खींचेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर से जैसे आपने उल्टा किया वैसे ही सात वाला फंदा बिना बुने उतारना है, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, जैसे आपने सीधा किया धागा को घुमाकर लेकर आएंगे, फिर आपने धागा खींचना है, उसके बाद धागा वापस अपने तरफ, एक फंदा उल्टा, ठीक है। फिर से धागा को डबल करेंगे, सात वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर धागा को अपनी तरफ लेकर आएंगे इस तरह से, फिर धागा को खींचेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, उल्टा बना दिया, धागा को डबल किया, तो सात वाला फंदा बिना बुने उतारा, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा को अपनी तरफ ला दिया, फिर धागा को खींचना है बाहर की तरफ इस तरह से, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। तो ये हो गई फिर से हमारे डिज़ाइन की तीसरी सिलाई कंप्लीट। चौथी सिलाई में फिर से ये तीन फंदों को लेकर चलना है, बीच वाला फंदा सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, इस तरह से आपने फंदों को लेकर चलना है। पहले सेट करना है फिर बनाना है। ये देखिए उल्टे तरफ से आपका हर बार एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा ही आएगा। जैसे ये तीन फंदे हैं, पहला फंदा उल्टा, बीच वाला फंदा सीधा, इस तरह से आप बना सकते हैं। नहीं तो वैसे इजीली पता चल रहा है आपका सीधा फंदा कौन सा है, उल्टा फंदा कौन सा है। तो यही चार सिलाई आपको बार बार रिपीट करनी है और हमारा ये बॉर्डर तैयार होते हुए जाएगा। तो ये आप खाली बॉर्डर ही नहीं, स्वेटर में डिज़ाइन भी, जैसे पूरे जैसे स्वेटर में आप ये डिज़ाइन भी बना सकते हैं।
तो ये सिर्फ और सिर्फ चार सिलाई का हमारा बॉर्डर है। तो ये हो गई हमारी कंप्लीट चार सिलाई फिर से। तो ये देखिए हमारा बॉर्डर कैसा बनकर आया है, ये देखिए इस तरह से बनकर आएगा हमारा बॉर्डर। ये देखिए इस तरह से सी शेप जाएगा, ऐसे ऐसे, ठीक है। ये देखिए शेप ऐसे जा रहा है यूँ, है ना। तो ठीक है दोस्तों, बाय, थैंक यू। तो अगर आप लोगों को मेरा बताने का तरीका अच्छा लगता हो, समझ आता हो, तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो बाय बाय, थैंक यू।